हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Stock Market University में। बात करेंगे Reliance Industries के बारे में कि आज इसमें क्या हुआ और कल के लिए 6 अगस्त के लिए इसमें क्या टारगेट रहेंगे। Option chain analysis and technical chart analysis के माध्यम से मैं ये सारी चीज़ें आपके साथ इस वीडियो में आज डिस्कस करूंगा। तो चलिए डिस्क्लेमर के साथ स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम देखेंगे कि आज का लेखा जोखा कि आज इसमें क्या हुआ। तो अठारह रुपये जितनी गिरावट आज इसमें देखने को मिली, जो कि जायज़ गिरावट थी। क्यों, मैं अभी आपको चार्ट में थोड़ी देर बाद ये दिखाऊंगा। पहले बात करेंगे ऑप्शन चेन एनालिसिस की। दोस्तों ऑप्शन चेन एनालिसिस बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। यहाँ से हमें दो चीज़ें पता चलती है, किसी भी स्टॉक का strong support and strong resistance. इससे हमें ये पता चलता है कि कहाँ पे हमें एंट्री लेनी है और कहाँ पे हमें एग्जिट लेना है। हम कभी भी ट्रेडिंग करें, पोजिशनल रहे या फिर स्विंग ट्रेडिंग करें, हमें बस यही चीज़ पता होनी चाहिए कि हमें कहाँ पे एंट्री लेनी है और कहाँ पे एग्जिट लेना है। अगर ये दोनों चीज़ों में गलती हो जाए तो हमेशा हमें थोड़ा बहुत तो धोखा खाना ही पड़ता है। लेकिन अगर अच्छे से हमें ये दोनों चीज़ पता चल जाए तो हम कभी भी इसमें मात नहीं खाएंगे। और ये सारी चीज़ें हमें कहाँ से पता चलती है? ऑप्शन चेन एनालिसिस के डेटा से कि मोमेंटम इस स्टॉक में कहाँ जा रहा है। बहुत अच्छी सी बात आपके लिए आज मैं डिस्कस करूँगा। आप यहाँ पे गौर कीजिए, यहाँ पे बत्तीस लाख जितने कॉन्ट्रैक्ट्स आपको यहाँ के देखने को मिल रहे हैं और आज कितने ऐड हुए? पाँच लाख बारह हज़ार। वैसे तो नीचे भी बहुत हुए, एक और मैं दिखाऊंगा यहाँ पे भी, लेकिन अभी जो नज़दीक वाले हैं उसी की बात करूंगा। पाँच लाख बारह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए बाईस सौ रुपये पे, यानी कि ये अभी स्ट्रॉन्ग इसका रजिस्टेंस है। मैंने आपको कल बताया था वीडियो में कि जो इसका पिछला हाई था इक्कीस सौ छियानवे रुपये, उसके नज़दीक ये एक बार फिर से टच करके नीचे आएगा, मतलब आएगा, वहाँ पे इसको रेजिस्टेंस फेस करना पड़ेगा। और आज ऐसा ही हुआ। अभी मैं आपको टेक्निकल चार्ट में दिखाऊंगा। तो ये होता है दोस्तों टेक्निकल एनालिसिस, जिससे आपको पता चलता है क्या कहाँ पे आपको एग्जिट लेनी है और कहाँ पे आपको एंट्री लेनी है। अगर दूसरा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस देखें तो एक हमें देखने को मिल रहा है तेईस सौ रुपये पे और दूसरा तीसरा मिल रहा है चौबीस सौ रुपये पे, लेकिन वहाँ तक तो अभी हमें जाना ही नहीं। सबसे पहले तो हमें ब्रेक करना पड़ेगा बाईस सौ रुपये वाला, जो कि अभी बहुत स्ट्रॉन्ग सरदर्द बन के बैठा हुआ है। जब तक ये क्रॉस नहीं करेगा तब तक इस स्टॉक में आगे बढ़त आपको नहीं देखने को मिलेगी। अगर नीचे की ओर सपोर्ट देखें तो पहले सपोर्ट था इसका उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ साठ रुपये पे, फिर सपोर्ट शिफ्ट हुआ दो हज़ार रुपये पे, जैसे मैंने आपको कल बताया था। क्यों? क्योंकि कल के दिन वो सपोर्ट लेके ऊपर आया था दो हज़ार रुपये पे, क्योंकि पिछले दो दिनों से वहाँ पे गिरावट ही देखने को मिल रही थी, लेकिन दो हज़ार रुपये पे सपोर्ट लेके वो फिर ऊपर चढ़ा। और क्या ऊपर चढ़ा कल के दिन, वो भी दिखाऊंगा कि क्यों वो कल इतना चढ़ना गलत था और क्यों आज इसका नीचे आना सही था, वो भी हम टेक्निकल चार्ट में बात करेंगे। तो अभी जो पूरा सपोर्ट है वो शिफ्ट हो रहा है पूरा का पूरा इक्कीस सौ रुपये पे, कि अभी इक्कीस सौ रुपये इसके लिए बहुत अच्छा सपोर्ट साबित हो रहा है। यहाँ पे देखिए आप दो लाख पचहत्तर हज़ार जितने कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे ऐड हुए हैं, किस पे, इक्कीस सौ रुपये पे। और हम जब बात कर रहे थे दो हज़ार रुपये पे, वहाँ पे पैंतालीस हज़ार जितने कॉन्ट्रैक्ट निकल गए हैं। यानी लोगों को लग रहा है अब ये स्टॉक दो हज़ार के लेवल नहीं दिखाएगा जब तक मार्केट में बड़ी न्यूज़ ना आ जाए। तो यहाँ पे हमके दो चीज़ पता चली कि इसका स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस अभी के लिए है दो हज़ार दो हज़ार दो सौ रुपये और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अभी इसके लिए बन रहा है दो हज़ार एक सौ रुपये। तो टेक्निकल चार्ट की बात करेंगे दोस्तों, आपको पता था कि ये स्टॉक बहुत ऊपर जा रहा था, लेकिन फिर इसमें गिरावट आई, वो चार्ट मैं भी नहीं लाया हूँ, लेकिन मैं रिसेंट चार्ट, ये आज का दिन है, ये पिछले कुछ दिन है, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि देखिए वो जब गिरा था तो भी देखिए सपोर्ट लिया, फिर से ऊपर चढ़ा, सपोर्ट लिया, फिर से ऊपर चढ़ा, वहाँ पे सस्टेन किया, कंसोलिडेट हुआ, फिर से नीचे आया, फिर कंसोलिडेट हुआ, फिर नीचे आया सपोर्ट लेके, फिर ऊपर गया, फिर सपोर्ट लिया, फिर यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट अच्छे वॉल्यूम के साथ दिया, इसीलिए कल, कल के दिन आपको अच्छी सी बढ़त देखने को मिली। लेकिन दोस्तों एक, एक चीज़ देखिए, यहाँ तक कि इसने बढ़त दी, यहाँ तक आने के लिए इसने कितने सपोर्ट लिए थे, देखिए तीन सपोर्ट लिए थे, और यहाँ तक जाने के लिए एक भी सपोर्ट नहीं। समझ में आ रही है बात आपको? कहीं भी स्टॉक एक साथ ऊपर चढ़ा जाए तो उसमें मुश्किल ही परेशानी आती ही आती है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा ओवर ब्रॉट हो जाता है। यहाँ पे जितनी बार सपोर्ट लिया मतलब वहाँ पे जो ओवर ब्रॉट का जो खतरा था वो टाल रहा था, लेकिन यहाँ पे एक साथ इतना बढ़ जाना क्लियर कट बात थी कि ये बहुत ज़्यादा ओवर ब्रॉट हो रहा है। और आज का इसका नीचे आना बिल्कुल जायज़ था। मैं तो सोच रहा हूँ कम नीचे आए, थोड़ा ज़्यादा आना चाहिए था, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ओवर ब्रॉट हो चुका था, लेकिन अब थोड़ा इसमें लेवल आ चुका है। आज भी देखिए इसने बाईस सौ रुपये पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फोर्स किया, जैसा इसने पिछली बार किया था जहाँ से वो नीचे आया था, और इसने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लिया था दो हज़ार रुपये पे। ये देखिए, इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि टेक्निकल एनालिसिस को फॉलो कीजिए, ये आपको बहुत ही अच्छा डेटा देगा। तो अभी हमारे लिए दो चीज़ यहाँ पे निकल के आ रही है कि इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन रहा है दो हज़ार यानी इक्कीस सौ रुपये और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन जाए दो हज़ार दो सौ रुपये। जब तक ये क्रॉस नहीं करेगा तब तक ये ऊपर के टारगेट नहीं दिखा। अगर आपको ये डेटा पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली में जुड़ जाइए। Thank you.